श्वास ही जीवन है। अगर हमें भोजन न मिले तो हम बीस पच्चीस दिन तीस दिन तक जीवित बच सकते हैं। पानी के बिना भी हम तीन चार दिन तक जी सकते हैं। लेकिन सोचिए, यदि श्वास न मिले तो हम कितनी देर जिएंगे? मुश्किल से पाँच मिनट। हम बहुत ध्यान देते हैं अपने खाने पीने पर, लेकिन क्या हमने कभी ध्यान दिया अपनी श्वासों पर, जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो हमारे जीवन का आधार है, जिस श्वास के बिना हम कुछ मिनट भी नहीं जी सकते, उसको हमने कैसे लेना चाहिए? क्या इस विषय पर हमने कभी सोचा? तो आज इसी विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं। क्या है Deep Breathing, क्या है उसके बेनिफिट्स, क्या फ़ायदे हैं गहरे श्वसन के, इसी विषय पर आज हम इस वीडियो को लेके आए हैं। वीडियो को दो भागों में बांटा है। हम पहले चर्चा करेंगे कि Deep Breathing के फ़ायदे क्या हैं, फिर उसके बाद हम सीखेंगे Deep Breathing कैसे करें। नमस्कार, मैं हूं मोहन योगी, Arogya guru चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम सब चीज़ पर ध्यान देते हैं लेकिन अपनी श्वासों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। श्वास लेना छोड़ना कभी बंद नहीं होता, हमारा ध्यान जाए या ना जाए। श्वासों की गति हमारी मनोदशा पर निर्भर करती है। जब आप बीमार होते हैं, रोगी होते हैं, उदास होते हैं, निराश होते हैं, तनाव में होते हैं, गुस्से में होते हैं, तो क्या होता है, श्वासें तेज़ी तेज़ी से चलती हैं। श्वासें तेज़ी से चल रही हैं, इसका मतलब है कि शरीर में कोई कमी है, मन शांत नहीं है, उद्विग्नता है, बीमार हैं, रोग है भीतर। यह सूचक है इस बात का। यदि श्वासें धीमी चल रही हैं, लंबी चल रही हैं, तो ये इस बात का संकेत है कि आप शांत हैं, प्रसन्न हैं, खुश हैं। श्वास जितना गहरा होगा, जितना धीमा होगा, उतना ही हमारे शरीर के लिए, हमारे मन के लिए लाभकारी होगा। जो जीव जंतु धीमी सांस लेते हैं उनकी उम्र लंबी होती है, जो जल्दी जल्दी श्वास लेते हैं उनकी उम्र कम होती है। उदाहरण के रूप में आप देख लीजिए, कुत्ते बिल्ली की उम्र कम होती है क्योंकि श्वासें तेज़ी से लेते हैं। जैसे कबूतर के बारे में कहा जाता है कि वो एक मिनट में छत्तीस श्वास लेता है, मतलब तेज़ी तेज़ी से श्वास लेता है, उम्र बहुत कम होती है। मनुष्य की जो सामान्य श्वास है वो पंद्रह सोलह होती है एक मिनट में, तो उसकी उम्र मानी जाती है लगभग सौ साल। और वहीं आप देखेंगे कि कछुआ लंबी उम्र क्यों जीता है, क्योंकि वह श्वास बहुत धीमे लेता है।
एक मिनट में केवल चार पाँच श्वासें ही लेता है, इसलिए जीता है तीन सौ चार सौ साल तक। पहले पार्ट में हम चर्चा कर लेते हैं कि दीर्घ श्वसन के लाभ क्या हैं, Deep Breathing के क्या बेनिफिट्स हैं। तो पहला लाभ तो यही है कि धीमा श्वास आयुष्य बढ़ाता है। दूसरा लाभ क्या है कि जब हम Deep Breathing करते हैं तो उससे हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। हम भोजन लेते हैं, पानी पीते हैं, तो उससे क्या होता है, एनर्जी मिलती है, ताकत मिलती है बॉडी को। लेकिन कब मिलेगी? जो भी आहार हमने लिया तुरंत बॉडी को एनर्जी तो मिलेगी नहीं उसकी, वो पेट में जाएगा, आंतों में जाएगा, पाचन होने के बाद फिर वो उसका रस ब्लड में मिलेगा और फिर ब्लड के थ्रू जगह जगह जाएगा, तो इसमें बहुत समय लगेगा, तब वो एनर्जी हमको मिलेगी। लेकिन श्वास एक ऐसी चीज़ है, जब हम ऑक्सीजन लेते हैं श्वास के द्वारा, प्राणवायु, तो यह ऑक्सीजन इसको पचाना नहीं पड़ता, ये सीधे फेफड़ों से ब्लड के द्वारा शरीर के एक एक कोशिका तक पहुंच जाता है और तुरंत हमें एनर्जी देता है। तो गहरी श्वास लेंगे तो ऑक्सीजन ज़्यादा जाएगा शरीर में, ज़्यादा जाएगा तो शरीर के अधिकतम हिस्सों में पहुंचेगा और वह हमें एनर्जी देगा। एक एक सेल में माइटोकॉन्ड्रिया में जब ऑक्सीजन पहुंचेगा, वहाँ एनर्जी जनरेट होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी। तो उस कार्बन डाइऑक्साइड को और भी जो जितनी भी विजातीय तत्व भीतर हैं, जब हम पूरा श्वास बाहर फेंकेंगे तो अंदर से एक एक सेल से वो सारे विषैले पदार्थ शरीर से बाहर निकलेंगे, तो बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन होगा, तो शरीर डिटॉक्सिफाई भी होता है। ये भी बहुत बड़ा लाभ इस Deep Breathing का है। चौथा जो बड़ा महत्वपूर्ण लाभ है इसका, तो हमारा कंसंट्रेशन पावर बढ़ता है, एकाग्रता बढ़ने लग जाती है, मेडिटेशन के लिए हमारी तैयारी हो जाती है, ध्यान लगने लगता है। और अगला जो महत्वपूर्ण लाभ है वो है कि माइंड रिलैक्सेशन होता है, मन शांत होता है। जो कोशिकाएं मृतप्राय हो गई हैं, जो टिश्यू टूट गए हैं, उनका रिजनरेशन का काम होता है, उनकी रिपेयर हो जाती है। शरीर के एक एक कोशिका तक पहुंचकर वहाँ जो रोग है उसको ठीक करने का कार्य करता है यह ऑक्सीजन। Deep Breathing का एक बड़ा महत्वपूर्ण लाभ है, सुनकर के हैरान हो सकते हैं आप में से बहुत सारे लोग, कि यह पेन किलर है। कैसे? हमारे शरीर में एक हार्मोन होता है एंडोर्फिन हार्मोन उसको बोलते हैं, और एंडोर्फिन हार्मोन ऐसा हार्मोन है जिसको बोलते हैं कि वह नेचुरल पेन किलर है। तो परमात्मा ने हमारे भीतर ही वो दवा दी है, और जब हम Deep Breathing करते हैं, जब हम गहरा श्वसन करते हैं, तो हमारा जो एंडोर्फिन हार्मोन होता है उसका लेवल बढ़ जाता है, उसका सीक्रेशन ज़्यादा हो जाता है, तो हार्मोन बढ़ेगा इसलिए दर्द नहीं होगा शरीर में। मायूसी, उदासी, निराशा ये दूर होने लगती है। ऊर्जा का संचार होगा, मन उत्साह से भरने लगेगा, उमंग से भरने लगेगा, मन प्रसन्न होने लगेगा। इतने सारे लाभ हैं Deep Breathing के, तो हम क्यों नहीं करें Deep Breathing? Deep breathing हम कभी भी कहीं भी कर सकते हैं। आप घर में हैं, ऑफिस में हैं, कहीं यात्रा कर रहे हैं, हर जगह आप Deep Breathing कर सकते हैं और कोई भी व्यक्ति कर सकता है। लाभ ही लाभ होगा हर किसी को। नीचे बैठे हों, बेड में हों, चेयर में हों, कहीं पर भी बैठे हों, लेकिन एक ही बात का हमने ध्यान ये देना है कि हमारा रीढ़ गर्दन सीधा रहे, इतना ध्यान देना है। और यहाँ तक कि कोई गंभीर रोगी हैं, वो बैठ भी नहीं पाते हैं, तो एक हार्ड बेड में सीधा करके लेटें, रीढ़ बिल्कुल सीधा रहे और सीधे लेटे लेटे भी इस गहरे श्वसन को स्टार्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए एक बार।
सब्सक्राइब करें Arogya guru चैनल, क्योंकि आपको मिलते ही रहेंगे ऐसे स्वास्थ्यवर्धक वीडियो।
श्वास लेने में अभी आरंभ हम करें लगभग पाँच सेकंड, पाँच गिनने तक श्वास को अंदर भरें, लंबा भरें, पाँच सेकंड में भर जाना चाहिए। तब तक श्वास को अंदर भरते रहिए जब तक पूरा अंदर भर जाए। और जब आप श्वास को अंदर भरेंगे उस समय हल्का सीना और हल्का पेट भी बाहर की ओर निकले, और फिर एक दो सेकंड रुकेगा श्वास भीतर, और फिर धीरे धीरे श्वास को खाली करेंगे, धीरे धीरे खाली करेंगे, झटके से नहीं करेंगे। और जैसे जैसे श्वास धीरे धीरे बाहर निकलेगा पेट अंदर की ओर दबेगा। इस बात का ध्यान रखना है। इसमें एब्डोमिनल ब्रीदिंग भी होगी, चेस्ट ब्रीदिंग भी होगी, साथ साथ होगा। इसको बोलते हैं Deep yogic breathing. जिस गति से श्वास भीतर जा रहा है, श्वास छूटते समय उससे और धीमा छूटे। मतलब ये है कि श्वास लेने में जितना समय लगेगा, श्वास छूटने में उससे अधिक समय लगना चाहिए। आरंभ में बराबर बराबर भी हो सकता है, अभ्यास होने के बाद धीरे धीरे छोड़ने की अवधि बढ़ेगी और बाद में फिर जितना समय श्वास को लेने में लगा उससे दोगुना समय लगभग श्वास को छूटने में लगना चाहिए। चलिए हम आरंभ करते हैं।
इस प्रकार धीरे धीरे लेना है, पूरा भरना है और फिर बहुत धीमे धीमे खाली करना, पूरा खाली हो जाना चाहिए। मन ही मन काउंट कर सकते हैं, एक मिनट में आपकी चार बार श्वास का लेना छोड़ना हो जाए। यह अभ्यास यदि आप पाँच से दस मिनट प्रतिदिन कर लेते हैं तो देखेंगे आपकी कुछ ही दिनों के बाद चमत्कारिक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। आप सभी का स्वास्थ्य सुखद हो, निरोगी हो, प्रसन्न हो सब लोग, और नियमित रूप से योगाभ्यास करते रहें। कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए, और किन किन टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं उस टॉपिक पर वीडियो बना सकूं। अभी भी जिन भाई बहनों ने देख तो रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर कर बेल आइकन भी प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। जय हिंद।